नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल स्टॉक मार्केट एनालिसिस पर स्वागत करता हूं। जैसे कि कल आ, मैंने लेवल्स दिए थे आज के लिए, जितने लोगों ने कल का वीडियो देखा होगा सबको पता होगा जो लेवल्स दिए थे वो लेवल्स कैसे थे और कहां पर कितना प्रॉफिट मिला, वो सबको याद होगा। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं कल के लिए। कल कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर है, वो सारा चीज़ हम लोग देखेंगे। <clears throat> Sorry, पहले सपोर्ट के ऊपर चलते हैं। सपोर्ट आपका रहेगा Tata Motors का four thirty five sixty five पैसा। अगर four thirty five sixty five पैसे के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा four thirty one ten fifteen पैसा। फोर थर्टी वन फिफ्टीन पैसा के नीचे अगर चलता है four twenty five sixty five पैसा तक टारगेट रहेगा। याद रखिए four thirty five sixty five पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है आप डायरेक्टली सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा four thirty one fifteen पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा four twenty five sixty five पैसा। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ फोर फोर्टी रुपीज़ सिक्सटी पैसा का रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर चलने लगता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर फोर्टी फाइव सिक्सटी पैसा और दूसरा टारगेट रहेगा four fifty four forty nine fifty पैसा। याद रखिए अगर Tata Motors four forty rupees sixty पैसा के ऊपर चलता है, सस्टेन करता है, आप लोग बाय कर सकते हो। <clears throat> Sorry, पहला टारगेट रहेगा फोर फोर्टी फाइव सिक्सटी पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा फोर फोर्टी नाइन फिफ्टी पैसा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है मैं आपको क्लियरली बता दिया हूँ, काइंडली आप लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट करके ट्रेड करिएगा। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से मेरे जो भी एनालिसिस करके आपको देता हूँ, अगर उन लेवल्स के ऊपर आपको पैसा कमाने का मौका मिलता है, आप लोग कमा सकते हो। अगर आप कमा रहे हो तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ चैनल अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो that in future कोई भी अगर वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपको पता चले नोटिफिकेशन के थ्रू और आप लोग वीडियो देख सकते हो और उसका फ़ायदा उठा सकते हो। तो गाइस किसी को भी अगर Free Telegram चैनल पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक दे दिया हूँ, काइंडली अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन चेक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही साथ अगर किसी को भी ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन करना है वो पेड में है, अगर आप पेड में कुछ ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन पे मेरा ईमेल आईडी है, आप लोग मुझे मेल कर सकते हो, सारी डिटेल्स आपको पता चल जाएंगी। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा DLF. देखिए DLF का इतना डाउन साइड हम लोग प्लान कर रहे थे बट अभी तक नीचे नहीं गया, सपोर्ट पर ही उसने सपोर्ट लिया, उसके बाद काफ़ी ऊपर चला गया। तो हम लोग अभी देखेंगे कि कल इसमें क्या ट्रेड कर सकते हैं और कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो।
कल का सपोर्ट रहेगा थ्री थर्टी एट। अगर D L F कल थ्री थर्टी एट के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा three thirty four fifty five पैसा, three thirty four fifty five पैसे के नीचे सस्टेन करता है थ्री ट्वेंटी नाइन एटी पैसा। याद रखिए अगर D L F three thirty eight के नीचे सस्टेन करता है सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा three thirty four fifty five पैसा और उसके नीचे चलता है थ्री ट्वेंटी नाइन एटी पैसा। अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा three forty one forty five पैसा। Three forty one forty five पैसे के ऊपर जैसे ही सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थ्री फोर्टी सिक्स थर्टी पैसा, दूसरा रहेगा थ्री फिफ्टी रुपीज़ थर्टी पैसा। जी हाँ, अगर D L F three forty one forty five पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थ्री फोर्टी सिक्स थर्टी पैसा और उसके ऊपर भी सस्टेन करता है तो थ्री फिफ्टी रुपीज़ थर्टी पैसा आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा। ध्यान से आप लोग ट्रेड करेगा क्योंकि काफ़ी सारे लोग वही गलती करते हैं, उनको सपोर्ट रेजिस्टेंस समझ नहीं आता है, वो लिखते नहीं है, थोड़ा वीडियो देख लिए और वो चलते हैं ट्रेड करना। मार्केट में अगर आप पैसा लगा रहे हो, अगर खुद का पैसा लगा रहे हो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा मार्केट में सही तरीके से आप लोग ट्रेड करिएगा। जब तक सपोर्ट के नीचे सस्टेन नहीं करेगा या सपोर्ट के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा, जो भी है जो लेवल्स मैं आपको दे रहा हूँ, अगर उन लेवल्स के ऊपर नीचे जब तक आपको सस्टेन नहीं करते हुए देखने को मिले, यानी कि जब तक आपको कंफर्मेशन नहीं मिलता तब तक आप लोग ट्रेड ना ले तो अच्छा है। मैं आपको वही निवेदन करना चाहता हूँ। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि इन लेवल्स के ऊपर आप ट्रेड करके पैसा कमा सकते हो तो काइंडली चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड पे भी काफ़ी अच्छा ट्रेड आपको आज देखने को मिला होगा, क्योंकि जब तक आ, कल मैंने आपको जो लेवल्स बताए थे उन्हीं लेवल्स के हिसाब से मार्केट ने ट्रेड हुआ है। तो हम लोग कल का लेवल्स डिस्कस नहीं करेंगे। अभी क्या हो सकता है, काफ़ी अच्छा एक ब्रेकआउट का सिनेरियो था, ब्रेकआउट दिया हुआ है, सस्टेन किया हुआ है, तो कल क्या हो सकता है वो हम लोग अभी देखेंगे। अगर कल इन लेवल्स के ऊपर सस्टेन करता है तो हो सकता है आपको वन फोर्टी वन फोर्टी से सॉरी वन फिफ्टी वन फिफ्टी के ऊपर आपको एक टारगेट आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा, वन फिफ्टी के आसपास। तो चलते हैं आपको अशोक लेलैंड का सपोर्ट देखेंगे। वन फोर्टी वन एटी पैसा का सपोर्ट रहेगा। अगर Ashok Leyland one forty one eighty पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा one thirty nine twenty पैसा और उसके नीचे भी चलता है वन थर्टी सेवन। याद रखिए one forty one eighty पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है, ध्यान दीजिएगा नीचे मैं बोल रहा हूँ, अगर सपोज इसके नीचे सस्टेन करता है तो सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा one thirty nine twenty पैसा और वन थर्टी सेवन। रेजिस्टेंस अगर देखा जाए तो one forty four forty पैसा है आज का डे हाई। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा one forty six sorry one forty one forty six का पहला टारगेट रहेगा, दूसरा रहेगा one forty seven sixty five पैसा, तीसरा one forty nine twenty five पैसा और ज़रूरत पड़ने पर वन फिफ्टी थ्री फिफ्टी पैसा तक भी जा सकता है। याद रखिए अगर Ashok Leyland one forty four forty पैसा के ऊपर सस्टेन करता है वन फोर्टी सिक्स पहला टारगेट रहेगा, दूसरा टारगेट रहेगा one forty seven sixty five, तीसरा रहेगा one forty nine twenty five और वन फिफ्टी थ्री फिफ्टी पैसा आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा। गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस है मैं आपको बता दे रहा हूँ, काइंडली अगर आप चाहो तो नोट कर लीजिएगा और कल मार्केट में ज़रूर ट्रेड करेगा। हो सकता है कल आपको एक अच्छा ट्रेड आपको अशोक लेलैंड पे मिल सकता है, तो <clears throat> मैं आपको वही सजेस्ट करूंगा, जो भी लेवल्स आपको दे रहा हूँ वो लेवल्स नोट करके ज़रूर ट्रेड करेगा। अगर गाइस किसी को भी अगर Free Demate Account Open करवाना है, Free Demate Account के साथ साथ अगर लोएस्ट ब्रोकरेज आपको चाहिए, डिस्क्रिप्शन पे मैंने अपस्टॉक्स का लिंक मैंने दे दिया हूँ, काइंडली अगर आप चाहो तो जाके डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन पे जाने के बाद आप लोग वहाँ पर साइन अप कर सकते हो। अगर आप साइन अप करते हो तो आप लोग को इंट्राडे पर फ्री ट्रेडिंग लाइफ टाइम आपको फ्री ट्रेडिंग की फैसिलिटी आपको मिलती है आगे चल के। अगर आप लोग लाइफ टाइम फ्री ट्रेडिंग का फैसिलिटी लेना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन पे अपस्टॉक्स का लिंक है डीमैट अकाउंट ओपन करने का, तो आप लोग लिंक ओपन करके आप लोग वहाँ पे साइन अप कर सकते हो। साइन अप करने के बाद अकाउंट ओपनिंग जैसे ही कंप्लीट हो जाता है आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद आपको वहाँ पे लाइफ टाइम फ्री ट्रेड आपको मिलेगी। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में इतना अच्छा मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिला होगा, तो यहाँ पर ये थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे स्विंग बना रहा है ऊपर की ओर जाने के लिए। तो हम लोग देखते हैं अगर ये सपोर्ट या स्विंग क्रॉस होता है नीचे की ओर तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा फिफ्टी का लेवल हम लोग को मिले। बट अभी रेजिस्टेंस हम लोग के ऊपर फोकस थोड़ा रखेंगे। पहले सपोर्ट पे चलते हैं। सपोर्ट रहेगा four sixty nine twenty five पैसा। याद रखिए अगर State Bank of India four sixty nine twenty five पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई सॉरी उसके नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर सिक्सटी सिक्स फिफ्टीन पैसा। अगर उसके नीचे भी चलता है फोर सिक्सटी रुपीज़ ट्वेंटी पैसा। याद रखिए four sixty nine twenty five पैसा के नीचे फोर सिक्सटी सिक्स फिफ्टीन पैसा पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहेगा फोर सिक्सटीन four sixty rupees twenty पैसा। अगर रेजिस्टेंस की बात कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा four seventy two thirty five पैसा और four seventy two thirty five पैसे के ऊपर चलता है फोर सेवेंटी सिक्स नाइन्टी पैसा, फोर सेवेंटी सिक्स नाइन्टी पैसा के ऊपर चलता है four eighty two fifty five पैसा। याद रखिए अगर <clears throat> State Bank of India four seventy two thirty five पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर सेवेंटी सिक्स नाइन्टी पैसा, उसके ऊपर भी चलता है four eighty two fifty five पैसा। गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ। अगर आप चाहो तो लेवल्स नोट करके ही ट्रेड करिएगा, क्योंकि आप लोग को सेफ्टी में ट्रेड करना चाहिए, इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर आप लोग नोट करते हो तो आपको मार्केट में काम करने के लिए एक अच्छा स्कोप मिलता है, यानी कि आपको पता चल जाता है कहाँ पे एंट्री करना है, कहाँ पे एग्जिट करना है। तो ये आपको काफ़ी मदद करता है आपको ट्रेड करने के लिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा टाटा स्टील। देखिए टाटा स्टील में एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है यहाँ पर आपको, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं कल ग्यारह सौ का लेवल इसको हिट करना चाहिए और मेरे ख्याल से यहाँ पर हिट कर सकता है, बट मैं आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे गारंटेड नहीं गारंटी नहीं दे सकता, बट लेवल्स के हिसाब से अगर मैं ट्रेड करता हूँ तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर अच्छा पैसा कमा सकता हूँ। तो चलते हैं हम लोग पहले लेवल्स के ऊपर चलते हैं, लेवल्स कहाँ पर है और कौन से लेवल पर आप इसको ट्रेड कर सकते हो। सपोर्ट रहेगा आपका टाटा स्टील का one thousand seventy one, one thousand seventy one के नीचे अगर one thousand seventy one ninety पैसा के नीचे अगर सस्टेन करते हैं आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा one zero five nine ten पैसा और उसके नीचे भी चलता है वन ज़ीरो थ्री नाइन। याद रखिए one zero seven one ninety पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है आप लोग <clears throat> आप लोग उसको सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन ज़ीरो फाइव नाइन, उसके नीचे भी चलता है one zero three nine. Resistance अगर देखा जाए one zero eight four seventy five पैसा का रेजिस्टेंस है। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन ज़ीरो नाइन सेवन, दूसरा रहेगा इलेवन ज़ीरो एट और इलेवन फिफ्टीन। याद रखिए अगर Tata steel one zero eight four seventy five पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा वन ज़ीरो नाइन सेवन, दूसरा रहेगा वन वन ज़ीरो एट और sorry one one zero six और वन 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 फाइव, यानी कि ग्यारह सौ पंद्रह तक की भी आपको लेवल्स यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने आपको क्लियरली बता दिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो that in future कोई भी वीडियो अगर आप अगर मैं अपलोड करता हूँ तुरंत आपको पता चले और आप लोग उस हिसाब से ट्रेड कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।